सब्सक्राइब कीजिए टेग माइन वर्ड चैनल को और सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए इस वेल आइकन पर क्लिक कीजिए हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ उमे सेनी और आप देख रहे हैं टेग माइन वर्ड दोस्तो आज मैं आपको pen card कैसे online apply करते हैं बताने जा रहा हूँ सबसे पहले अपना browser open करना है और यहाँ type करना है google.com और यहाँ पर हम search करेंगे how to apply for pen card online तो यहाँ देखिए सबसे उपर pen card online rate 107 apply pen online.com यह website है इस website को मैं अपने description में भी देने वाला हूँ आप वहाँ से भी इसको open कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर click कर लेते हैं तो यह देखिए home page open हो गया है और यहाँ आप देख सकते हैं new pen card यहाँ पर यह आपको select करना है तो यहाँ पहले से यह select है उसके बाद यहाँ देखिए और भी यहाँ पर option है changes correction in pen card अगर आपके पास पहले से pen card है अगर आपके pen card में कुछ गलत है तो आप यहाँ से उसको correction के लिए apply कर सकते हैं lost or damage अगर आपका pen card खो गया है या damage हो गया है तो आप यहाँ पर click करके उसके लिए apply कर सकते हैं तो अब भी हम नया pen card apply कर रहे हैं तो हमको new pen card पही select करना है और उसके बाद यहाँ देखिए get started यहाँ पर click कर देंगे तो चलिए click कर देते हैं तो यह देखिए यहाँ page open हो ग मैं यहाँ पर भर देता हूं यहाँ देखिए सबसे पहले personal information तो सबसे पहले first name तो यहाँ first name भर देते हैं उसके बाद है last name यहाँ पर last name भर देंगे जो भी last name रहता है और यहाँ middle name जो भी middle name होगा वो यहाँ पर भर देंगे और यहाँ देखिए name should be actually as per id proof आपको वही ना यहाँ date of birth जो भी आपकी date of birth रहती है वो यहाँ भर देंगे और यहाँ पर month भर ना है और यहाँ पर year उसके बाद यहाँ gender select करना है gender में male female जो भी रहता है तो यहाँ male में select कर रहा हूं और यहाँ पर marital status single married तो यहाँ में married हूं तो यहाँ married select कर लेता हूं उसके बाद प्लावर नाम चाहते हैं तो आपके pen card पर जो नाम आएगा उमेश चंद्रा सेनी इस तरीके से आएगा अगर आप other नाम pen card पर चाहते हैं तो यहाँ पर any other नाम यहाँ पर टिक करके यहाँ पर आप नाम दे सकते हैं लेकिन मैं आपको सजेश्ट करूँगा जो आपका नाम document में होता है वह यहाँ पर रखें उसके बाद यहाँ फादर स्ने तो यहाँ पर फ्रस्ट नेम रख देंगे यहाँ पर लाश्ट नेम और यहाँ मिडल ने उसके बाद यहाँ contact detail मोवाईल नमबर आपको यहाँ पर भरना है उसके बाद email id तो यह ज़रूर ध्यान देना है जहाँ पर red color का यह star बना हुआ है यह आपको कंपल्स जरीए भरना एक तो उसके बाद यहाँ landline अगर नहीं है तो छोड़ देंगे blank उसके बाद यहाँ communication तो यहाँ residence या office आप किस पर अपना communication कराना चाहते हैं तो मैं यहाँ residence पर क्लिक कर दूँगा उसके बाद यहाँ document proof आप document proof में क्या देना है चाहते हैं तो यहाँ पर आप select कर सकते हैं तो सबसे पहले है आईडी प्रूफ प्रूफ में आपको select करना है तो यहाँ पर भी में water id card select कर रहा हूं फिर इसके बाद date of worth आपके बाद जो date of worth का certificate है तो यहाँ पर select कर लेंगे लेकिन मेरे पास date of worth का नहीं है तो मैं यहाँ पर high school matriculation certificate यहाँ पर select कर रहा हूं उसके बाद other address इसको छोड़ देंगे अगर आपके पास other address है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं उसके बाद यहाँ देखें इंकम source, आपकी income source है वो select करना है तो मैं यहाँ सेलरी सेलक्त कर रहा हूं क्योंकि मैं employee हूं मुझे सालरी ही मिलती है उसके बाद यहाँ annual income यहाँ सलेक्ट करना है आपके annual income कितनी है तो मेरे 30,000,000 से नीचे है तो में यहाँ 30,000,000 से नीचे सलेक्ट कर लिता हूं उसके बाद यहां business tie उसके बाद address information आप यहां पर अपना address fill करेंगे जो भी आपका address है तो मैं यहां पर कर दे रहा हूं अपना address यहां मैंने अपना मकान नंबर लिख दिया है यहां ब्लेज का नाम लिख दिया है और यहां पर पुस्ट लिखना है उसके बाद यहां area है यह local टी तो मेरी मुआदवाद है मैं यहां मुआदबाद लिख देता हूं उसके बाद यहां state स्टेट करना है तो मैं अक्रपर्दिश हूं कि यहां उत्तरपर्दिश कर लेतां है उसके भाद यहां पर सिटी यहां सिटी सेलक्क कर लेते हैं retir रहां मुरादाबाद और उसके बाद यहां पिं कोड यहां पर कोड डाल देंगे कि यहां देखिए ओफिस एड्रेस यह ऑप्सवनल को अगर आपके पास official address है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं और इसको blank छोड़ देंगे और यहाँ देखिए addresses information इसको छोड़ देते हैं और यहाँ देखिए declaration तो यहाँ पर आपको declaration करना होगा कि आपकी जो बोटर आईडी है यानि जो भी आप ID प्रूफ महाँ पर select करेंगे तो यहाँ पर मैंने वोटर आईडी select किया था तो मेरा यहाँ पर declaration वोटर आईडी से हो रहा है और जन्म का मेरा matriculation certificate से और यहाँ देखिए आयम उमेश चैनी यहाँ पर applicant का नाम आ गया है वसके बाद यहाँ पर date और यहाँ पर city और फिर उसके बाद आपको क्या करना है और यहाँ पर देखिए एक mandatory है please ensure the name in the ID proof match उमेश चैन्दरा सने if the name does not match the application would not be accepted जो आपने ID proof select किया है अगर आपका नाम उससे match नहीं करता है तो आपकी जो application है वो reject कर दी जाएगी यहाँ पर पहले ही warn किया जा रहा है तो यह चीज़ ध्यान देनी है आपको नाम सेम रखना है बलकुल जो आपका ID proof पर है वही नाम रखना है उसके बाद यहां सम्मिट पर क्लिक कर देंगे तो यह देखिए यहां दूसरा पीज हमारा open हो गया है तो यहां देखे पेमेंट समरी तो यहां basic pen card service के यहां पर 93 रुपीज है उसके बाद government prescription fees है 99 रुपीज टोटल आपके होते हैं 199 तो यहां उसके बा यहां proceed to payment यहां आप पहले सारी चीज़ चेक कर लें पर क्लिक करने से पहले आप आप यहां पर सारी चीज़ चेक कर लेंगे तो यहां देख लीजिए आपने सब कुछ सही किया है उसके बाद प्रॉसीट टूपेपर क्लिक कर देंगे अगर कुछ गलत किया हुआ है तो यहां से भी कलिक कर सकते है इस पर और उपर यहां से भी कलिक कर सकते है तो मैं अभी यहां पर क्लिक कर रहा हूं तो यहां देहिए mode of payment, payment amount युझे है तो आप क्रेट कार्ड, debit card, net banking, cash card इन सब से आप payment कर सकते हैं यहां जो भी आपका card nober होगा वो डाल देंगे यह आपका 16 अंकों का card number रहता है वो डाल देंगे उसके बाद यहाँ name on card आपका जो card पर नाम है वो यहाँ पर डालेंगे और यहाँ x पारी month यहाँ x पारी month डाल देंगे और यहाँ x पारी year डालना है और उसके बाद ccb number जो आपके card के पीछे होता है तीन अंकों का वो ही यहाँ लिखना उसके बाद make payment पर click कर देंगे तो इस तरह के से आपका यहाँ से payment cut हो जाएगा उसके बाद आपके पास जो आपने detail बगरा बरी है आपके पास एक form generate होगा तो उसका print out निकालके आप और उसके साथ जो आपने ID proof भरे हैं वहाँ पर वो ID proof आपके form के साथ signature करके उस address पर भीजना पड़ेगा आपके पास address बगरा सब कुछ आ जाएगा तो इस तरह से आप apply कर सकते हैं अपना online card तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही जोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, सेयर, कमेंट जरू करिएगा और साथी साथ हमाँ चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग दिस बिज़िए